जै मातादी, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इसकिन के उपर चकत्ते जैसे दिखते हैं रंग तो बहुत साफ है लेकिन फिर भी पास से देखने पर इसकिन गंदी गंदी लगती है चेहरा एकदम डल महसूस होता है जैसा लगता है चेहरे को कई घंटे से बिल्कुल धोया ही नहीं है साफ ही नहीं किया है या पूरी तरीके से चेहरे की साफ सफाई कभी होती ही नहीं जबकि नियमित चेहरे की साफ सफाई भी होती है तो ये सभी समस्यां क्यों आती है हमारा जबकि रंग साफ होता है लेकिन फिर भी दूर से देखने में या बहुत करीब से देखने में ऐसा लगता है कि चेहरे में बहुत सारे दाग धबें हैं और चेहरे का रंग एकदम डाउन है तो ये दिक्तें क्यों होती हैं ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो मे हैं ये सारे दिक्तें हमारे साथ में तब होती हैं जब वास्तों में हमारा साफ सफाई का तरीकत चाने तो में यहां के कोई चेहरे को साफ नहीं करता वह तो उन लोगों के लिए हैं जैसे जिनके पास समय नहीं होता है सुबह जल्दी घर से निकलते हैं लेट नाइट घर वापस आते हैं तो बस वो फटा-पट किसी तरीके से नहाके य 911 को अपने फेस को धोकर के खाना वाना खाकर सव जाते हूं उन्हें जल्दी निकलना होता है चेहरे की केर करने का समय कों नहीं साम को जल्दी वापस आना है या कुछ लेडी जैसी है जो की घर में ही रहती है और अपने चेहरे की नियमित वो साफ सफाई भी करती है लेकिन उनका साफ सफाई करने का जो तरीका है साइद वो ठीक नहीं है जिसकी वजह से उनके चेहरे पर इस तरह की दिक्कतें आ जाती है खुल मिलाकर कोई भी रीजन हो यहाँ पर मैं जो आपको तरीका बताऊंगी और जो उपाई बताऊंगी उससे आप सभी को पूरी तरीके से फायदा होगा तो दिखे मैंने अपनी बहुत सारी वीडियो में बताया है और हमेशा बताती भी रहूँगी कि चेहरे की साप सफाई के लिए कच्चे दूद का इस्तेमाल कीजिए जब भी आप दूद गरम करने के लिए रखते हैं उसी में से आप एक चमस दूद अलग निकाल लिजे चोटी सी कटोरी में एक चमस दूद निकाल लिजे उसमें रूई का फाहा भिगो करके अपने पूरे फेस को गीला कीजिए उसके बास सूखे रूई से अपने फेस को पोच दीजिए ये क्रिया आप दो बार कर सकते हैं लगादार एक साथ में इससे आपके चेहरे के अंदर जमी हुई मेल गंदगी पूरी तरीके सी खीच के कच्चा दूद बाहर कर देता है जिसे कि फेस के अंदर से एक अनोखी सी ग्लो आती है एक बढ़िया सा निकार हैं तो वो धीरे-धीरे करके एकदम साफ हो जाते हैं खतम हो जाते हैं और आपकी स्किन के अंदर से एक अच्छी सी चमक पैदा होती है उसके अलावा अगर कच्चा दूद उपलब्द नहीं होता है या आपका टाइम एकदम सुटेबल नहीं है कि जिस समय दूद कच्चा आपको अपना फेस क्लीन करना है इसके लिए आप मेरी एक प्लेलिस्ट है घरीलू फेस पैक या चेहरे की केर तो उन प्लेलिस्ट में आप मेरी वीडियो देख सकते हैं मैंने बहुत सारी वीडियो दी है या बहुत जल्दी ही मैं इस पर एक और वीडियो बनाऊंगी तो आप देख लीजेगा यहां पर मैं थोड़ा सा बता देती हूं बस अपने हाथेली को गीला गीजिए और आधा चमा सुखा बेशन रखे इस तरीके संबल लीजिए और चेहरे के उपर रगड़िए हलके हलके हां तो संबल लिए अपने गीले चेहरे के उपर और दोलीजिए इससे भैप आपका फेस पूरी तरीके सब्लीन हो जाता है यानि कि अंदर से एकदम साफ हो जाता है अब हमें अपने चेहरे की इसकीन की केर के लिए क्या करना है यानि की स्पोर्ट दिख रहे हैं रंग साफ होने के बावजूद भी चहरा हमारा डाउन दिख रहा है काला दिख रहा है उसके लिए आपको मैं बताऊंगे भी मैंने एक दो दिन पहले ही अपनी एक वीडियो दी थी नाइट क्रीम उसमें बनवाई थी वो नाइट क्रीम आप लगा ताल लगाई आपके फेस की सारी दिखिते खतम हो जाएंगी उसको यहां पर मैं आपको एक फेस पैक बता रही हूं आपको फेस पैक क्या करना है लाल मसूर दाल का पाउडर लेना है लाल वाली जो मसूर की दाल होती है उसका ही मिलाना है और दो चुटकी इसी में आपको हल्दी मिलानी है आधी चुटकी आपको इसी में साधा नमग मिलाना है बहुत अच्छी तरीके से आपको इसको फेट लेना है ढक के इसको दो से तीन मिनट रेष्ट के लिए रख देना है और दो तीन मिनट के बाद मैं फिर से इसको बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कीजिए अगर आपको गाढ़ा लगता है तो जरुवत के हिसाब से आप इसमें दो चार बूंद नीबू कर रस या गुलाब जल मिला सकते हैं अगर इसकी आपको बहुत ज्यादा ड्राय है रूखी सूखी बेजान है तो इसी में आप चमर दूद की मला ही मिला सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कीजिए अपने फेस के ऊपर एक इसकी मोटी सी लेयर लगा दीजिए और पंद्रा मिनट के बाद में आप साथे पानी से गुनगुने पानी से चेहरे को धो लिजए अभी क्योंकि मौसम चेंज हो गया है ठंडा है मौसम इसलिए अप कुनगुने पानी से ही अपने फेस को दोईएगा आप देखेंगे जैसे ही आपके फेस के ऊपर से फेस पैक उतरेगा आपके फेस के ऊपर आपको एक अनोखी सी ग्लो अनोखी सी चमक दिखाई पड़ेगी तो जरा सोच के दिखे जब पहली बार में रिजर्ट आपके सामने दिख रहा है तो अगर रेगुलर इसको अपने यूज में आप लेंगे तो आप स्वेम ही समझ सकते हैं कि आपके फेस के इसकी दिनो दिन कितनी बेहतरीन होती चले जाएगी तो उम्मित करती हूं आपको जानकर यह अच्छी लगी होगी और वास्तों में अगर आपको लगता है कि वीडियो काम की है और यह उपयोगी हो सकती है किसी को इस वीडियो से लाब हो सकता है तो प्लीज ज्यादा ज्यादा सेयर कीजेगा नमस्कार दान्यवाद